राधा माता गोलोक में श्री कृष्ण के साथ रहती थी। एक दफा कृष्ण भगवान को गोलोक में राधा रानी कही नजर नहीं आई। कुछ देर बाद कनहया अपनी सखी विराजा के साथ भूमने चले गए। ये बात जब राधा रानी को मालूम हुई तो उन्हें गुस समझे राधा रानी को पृत्वी पर जन्न लेने का श्राप दे दिया। राधा को इतने गुस्से में देखकर कृष्ण भगवान की सखी विराजाब्री नदी के रूप में वहां से चली गई। राधा ने श्रीदामा से श्राप पाने के बाद उन्हें राक्ष स्कुल में पैदा होने का श्राप दिया। राधा जी द्वारा दिये गए श्राप की वजए से ही श्रीदामा का जन्म शंखचूर दानव के रूप में हुआ। आगे चलकर वही दानव भगवान विष्णु का परमभक्त बना। दूसरी तरफ राधा रानी ने पृत्वी पर वृष हृषभानुजी के घर तो हुआ लेकिन उनकी पतनी देवी कीर्थी के गर्ब से नहीं। तर असल जिस समय राधा मैया और श्रीदामा ने एक दूसरे को श्राप दिया था तभी भगवान श्री कृष्ण ने कहा था कि राधा आपको हृषभानुजी और देवी कीर्थी की कुत्री बनकर प्रित्वी पर रहना होगा। मनुश्य के अवतार में आपका एक वैश्य से विवाह होगा। वो मेरे अंशावतारों में से ही एक होगा। इस तरह आप प्रित्वी पर भी मेरी ही बनकर रहेंगी। परन्तु हम दोनों को बिछड़ने का दुख सहना अनुश्य योनी के रूप में जन लेने की तयारी करने के लिया कहा। संसार के सामने व्रिश्य भानुजी की पत्नी गर्भवती हुई। जिस तरह है एक बच्चा दुनिया में आता है। ठीक वैसे ही देवी कीर्थी का भी प्रसव हुआ। लेकिन असल में राधा माता का जन देवी कीर्थी के गर्भ से नहीं हुआ था। भगवान के माया से उनके गर्भ में वायू भर गई थी। देवी कीर्थी ने उसी वायू को जन दिया। इस दोरान उन्हें प्रसव पीरा हो रही थी और वहां राधा माता के रूप में एक प्यारी सी कन्या ने जन लिया भात मास के शुकी पक्ष की अश्ट्मी के दिन राधा मैया का धर्ती पर जन्म हुआ था तब ही से हर साल इस दिन को राधा अश्ट्मी के रूप में मनाया जाता है कहानी से सीख, क्रोध ही एक बुराई है क्रोध का जवाब क्रोध में ही देने से बाते और खराब हो जाती है इसके कारल कई दोविधाओं का सामना करना पर सकता है